जैहिन सात्यों स्वागत थे आपका Self Study Classes विस्वमिचेन यूटूब चैनल में दोस्तो आज का वीडियो स्टार्ड हो चुका है तो आज हम पढ़ने वाले बहुत ही फ़नी ट्रिक जिसमें हम पढ़ेंगे ज्यानपीट प्रोस्कार से प्रोस्कृत सारी रचनाओं को तो आज आपको पूरा वीडियो देखना है इससे पहली मैंने आपको साहित अकादमी से प्रोस्कृत रचनाओं याद करवा दी ब्यास सम्मान से प्रोस्कृत जितनी भी रचना हैं सारी याद करवा दी और आज में आपको ग्यानपीट प्रोस्कार से प्रोस्कृत रचना है प्लस साहत्यकार को कभी ये ग्यानपीट प्रोस्कार मिला है वो सन भी आपको याद करवाने वाली ठीके तो पूरा वीडियो आपको देखना है और वीडियो को लाइक करके सेर अबस करना है जो भी साती अभी तक चैनल से नहीं जुड़े हैं वो सब्सक्राइब कर लें और हिंदी साहित का अपना एक प्यारा सा वाट्स अफ ग्रोफ है जिसके लिए आपको 9098609291 इस नम्मर पर आपको SMS करना है और दोस्तों आपको जुड़ जाना है ठीक है तो स्टार करते हैं दोस्तों आज का ये वीडियो फटापट से आपको बताना है आपका टेस्ट भी होगा और आपको ट्रिक भी बताई जाएगी बताना है दोस्तों चिदंबरा की रचनाकार कौन है चिदंब जी की है और आनम्मर आपका बिल्कुस सही हो जाएगा और इसे कम मिला दोस्तो तो इसे मिला 1968 में ठीक है अब आपको कैसे याद रख लेना आप कई बार पढ़ चुके लेकिन भूल जाते हो लेकिन अब आपको कभी नहीं भूलने वाले आपको याद रखना है कि चिदंबरा के पंत 68 के हो गए है तो चिदंबरा पंत जी की रचना है और 68 में क्या मिला इने ग्यान पीट पूसकार मिला अब आप कभी नहीं बूलोगे यह ना पूछा जाएगा कि चिदंबरा के पंत 68 के हो गए है इतना याद रखना है सिर्प आपको ठीक है तो याद हुआ आपको क कि नहीं हुआ, क्या याद रखेंगे, चेदंबरा के पंत 68 की हो गए हैं, ठीक है, और बसी के रचनाकार बताना है दोस्तों, और, और मतलब होता हिरदय, और बसी मतलब बसी, मतलब हिरदय में बसी, अब बोले हिरदय में बसी, तो रात में बसी की दिन में बसी, ये भी आप कर जी हो जाएंगे दिन कर और दिन से दिन कर और और बसी रचना जो होगी वो दिन कर की होगी और इसे 1972 में दोस्तों 72 में क्या मिला ग्यान पीट पर उसकर मिला यह चीज भी आपको याद रखनी है ठीक है तो अब मैं आप से कभी पूछूंगा कि और बसी के रचनाकार कौन कितनी नाओं में कितनी बार आप दोस्तों एक चीज बता ना आपको प्रस्ण खुद कहरा है कि उत्तर यहीँ पर है बोलगा ना कितनी नाओं में कितनी बार आप बैठे हो मतलब वो चीज क्या है अग्यात रहेखने प्रस्ण ने खोद बोला कि उत्तर यहीं पर है कहीं जाने की ज़ुरत नहीं है कितनी नाव में कितनी बार बोले अग्ये अग्ये से अग्ये आपके रचनाकार हो जाएंगे कितनी नाव में कितनी बार अग्ये है ना सचिदानंद हीरानंद वासायन अग्ये इनका पूरा नाम है दोस्तों और इनकी रचना है कितनी नाव में कितनी बार अग्य जी की है और 1978 में दोस्तों 78 में क्या मिला इन्हें ग्यान पीट पुरुसकार मिला अग्य जी को ठीक है तो अब मैं कभी भी आप पूछूँगा कितनी नाव में कितनी बार बोले सर मुझे कुद पता नहीं है अग्य है ये तो कि कितनी नाव में कितनी बार बैठ चुके हैं ठीके तो अग्य यामा के रचनाकार कौन है दोस्तो यामा बहुत ही बड़ी या रचना है बार पूची गई दोस्तो याद रख लेना है ना या और मा तो आई रहा है मा है ना तो मा से आपका महादेवी वर्मा और महादेवी वर्मा आपको पता है दोस्तो आधने की उपकी मीरा इने कहा जाता है महादेवी वर्मा को चायवाद के चार आधर स्तंबो में फिर मुख म आनी जाती है महादेवी बर्मा ठीके और इन्हें दोस्तों कम मिला 1982 में 1982 और 82 बार महादेवी जी की पूजा करके आना तरह आपका एक्जाम भी निकल जाएगा कितने बार पूजन करना है 82 बार ओले सर पूजन तो ठीक हम 82 नदियल चड़ा के आएंगे बिलकुल चड़ा के एक में एसे बताईए हिंडी की किकल एक मादर महिला रचनाकार को किसी रचना के लिए ज्ष्टप्रूजार दिया गया तो वो है महादेवी बर्मा जिनकी रचना है यामा और 1982 में इने ग्यानपीट पुरुषकार मेला ठीक है नरेस मेहता को ग्यानपीट पुरुषकार कब मेला दोस्तों नरेस मतलब होता है नरेस मतलब होता क्या राजा और आप कैसे याद रखोंगे कि नरेश को बान मार दिया नरेश को बान मार दिया तो नरेश को बान से हो जाएगा आपका बान बै बान बै है ना बोले बान मार दिया किसको नरेश को तो नरेश को बान मार दिया ग्यान पीट पुरुसकार नेक्स्ट आप से पूँचा जाएगा निर्मल बर्मा को पुरुसकार कब मिला दोस्तो निर्मल बर्मा को बताना है और निर्मल बर्मा ठीके कैसे याद रखोगे इसको निर्मल बर्मा को मिला 99, 1999 में सीधा सीधा याद रख लेना निर्मल 99 के हो गए हैं कितने के हो गए हैं निर्मल 99 के हो गए हैं है ना कैसे याद रखोगी निर्मल 99 के हो गए यानि की 1999 ठीके याद रख लेना अगर ट्रेक आप लिख रहे हो तो लिख जरूर लेना निर्मल कितने के हो गए हैं 99 के हो गए हैं और निर्मण 99 वेक्षे तो होई गए हैं, कुवर नारायण को ग्यान पीट पर स्कार कब मिला दोस्तों, कुवर, दोस्तों एक चीज बता दें, कि किसी विसेष छेत्र में कुवर को, जो जी जा जी होते हैं, जी जा जी, उन्हें कुवर बोला जाता है, कुवर, है ना, और ब 2005immen कुंगर नारायन को क्या मिल गए ग्यान पीड पुरुसकार मिल गा अब मैं आपसे का कितने कंगर हैं बो देने पांच हैं तीक कित यह पांच कुंगर तो आपको बता है दोस्तों कि बहुत सारी माताय होती हैं अपने लाल से बहुत प्यार करती हैं वो चाहती है कि मेरा लाल अमर हो जाए एक बार क्या हुआ एक माता ने बोला भगवान से कि भगवान मेरे लाल को अमर कर दो तो भगवान बोले नो नो एहसा नहीं हो सकता क्या बोल बोला कि मेरे लाल को अमर कर दो भगवान ने बोला नो तो नौ है ना दो हजार नौ याद रखड़े ना स्री लाल सोकल और अमरकांत को जो ग्यानपीट पुरुसकार मिला वो दो हजार नौ में मिला है ना नहीं हो सकता ठीक है अब आपको दोस्तों ऐसा भी बताना है जो ट् आपने देखा होगा दोस्तों बहुत सारे लोग केदारनाच जाते हैं है ना केदारनाच जी यह बोले यात्रा पर गया है केदारनाच जी है ना तो कैसे याद रख लेना है मेरा दद्दा केदारनाच गया है ज्यान लेने क्या लेने मेरा दद्दा तेरा दद्दा स्वरी तेरा दद्दा केदारनात गया है, क्या लेने, ज्यान लेने, तो केदारनात गया है, तो केदारनात से हैं, और तेरा तो दो हजार तेरा, दो हजार तेरा में इसे ज्यान पीट पुरुसकार मिला, और ज्यान लेने तो ज्यान पीट पुरुसकार, ठीक है, तेरा दद्दा कहा कहां गया है कहां गया है केदारनात गया है और दोस्तों दद्दा से याद आया कि दद्दा किसका उपनाम है तो दद्दा उपनाम है मैतलिस्रन गुप्त का राष्ट कभी मैतलिस्रन गुप्त का उपनाम है इन्हें दद्दा भी कहा जाता था है ना और 13 में इन्हें केदारन सत्त्रा में सोब्ती, हैना, सत्त्रा में सोब्ती, इतना वा सियाद रखना है, सत्त्रा में सोब्ती, तो क्रशना सोब्ती को 2017 में ग्यानपीट पुरुषकार मिला, और दोस्तों अभी तक 10 रचनाओं, मतलब 10, 4 रचनाओं और बांकी साहितकारों को ग्यानपीट पुरुषका इसके पहले के बिडियो ब्यास सम्मान साहित तकाद्वियों पुरियो जड़ूर देखें और येक वार आप याद करेंगे कभी नहीं तो अब सीधा बता दोगे सर्ब 17 में सोबती सत्रा में सोबती हैंना निर्मल hm 99 के हो गए है 10ружROption में केदारनाथ कीक्त व४ाइंगा गया है को 2013 अब कभी नहीं भूल पाएंगे एसे भी यह उत रखना है और केहें पारीजाथ की छेलेंज प्रसने आपका पारी जात के रचनाकार कौन हैं दोस्तो साहित तकादी प्रुसकार भी इस रचना के लिए मिला है मैंने साहित तकादी प्रुसकार भी बताया है और मैंने आपको बताया था कि पारी ऐसी खेलना है जिसका सिराना हो जिसका सिराना हो यह से याद भी करवाया था तो मैंने हिंट भी आपको दे दी है और यहां पर यह दोस्तों चार पांच चार लेखक दिये हैं है ना इनके बारे में भी आपको बताना है नासरिया सर्मा मिर्दुला गर्ग नरेस महता क्रश्णा सोब तीन की एक एक रचनाई भी आपको कमेंट में लिखनी है ठीक है और पारिजात को कब साहित अकादमी प्रुषकार मिला रचना किसकी है यह सारा आपको लिखना है सब कुछ लिखना मैं सारे के सारे कमेंट आपके देखता हूं ठीक है और वीडियो में सबसे अच्छी फनी टरिक आपको कौनसी लगी वो भी कमेंट में बताना है और रोज साड़े नौ बजे दोस्तों आपकी सुबह साड़े नौ बजे टिर्की वीडियो आता है हिंदी साहित, नेट, जेयर, पीजी टी, टैट, एल्ल्टी गरेट, आर्पी असी सबी एक्जामों के लिए एक फनी टरिक ठीक है तो दोस्तों जो भी साती वाट्सप ग्रुफ से न लिंक मिल जाएगी ठीक है और दूस्तों अपना एक टेलिग्राम ग्रोफ है टेलिग्राम ग्रोफ में जूदना है अगर आपको तो वीडियो को लाइक करके सब्सक्राइब जरू कर लेना, सब्सक्राइब करके बैल आइकन को दबाकर औल पर कलिक आपको जरू करना है,